जमुई की जनता उत्साहित है और हमारे प्रत्याशी अरुण भारती जी को पिछले मतों से ज़्यादा मत देकर जिताने का काम करेगी। राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का पहले से ही इंतजार हाजीपुर की महान जनता कर रही है, मांग कर रही है। रामविलास पासवान जी, उनका जो मतों से जीतने का जो अंतर था, एक रिकॉर्ड था गिनीज बुक में, उस रिकॉर्ड को इस बार और बड़ा कर दिया जाए आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष chirag paswan जी को जिता। हाजीपुर की महान जनता मांग कर रही थी कि हमारे नेता आदरणीय chirag paswan जी को हाजीपुर से चुनाव लड़ाया जाए। वहीं दूसरी तरफ भारत सरकार के पूर्व मंत्री पशुपति कुमार पारस जी को जनता नकार चुकी थी। और
नमस्कार, darsh news देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दक्षा प्रिया। एनडीए में फिलहाल सीटों का फॉर्मूला तय हो गया है और पांच सीटें chirag paswan की पार्टी के खाते में है। अब ऐसे में कहां-कहां से चुनाव लड़ना है ये भी तय हो चुका है। तय होना बाकी है तो सिर्फ कैंडिडेट्स का नेम। और एक अगर सीट की बात करें जमुई की, जहां से chirag paswan फिलहाल अभी सांसद हैं, वहां पर उनके जीजा जी अरुण भारती प्रत्याशी होने वाले हैं। और ऐसे में बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के बड़े नेता Hulas Pandey मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। सर, कल बड़ी बैठक जो है वो दिल्ली में बुलाई गई थी, क्या कुछ बैठक में तय किया गया?
कल दिल्ली में हमारा राष्ट्रीय पार्लियामेंट्री बोर्ड का बैठक बुलाया गया था और लोकसभा चुनावों को लेकर जब प्रथम चरण के नामांकन का अंतिम तिथि जो है वो 28 तारीख है, अब इस बीच में होली भी है, तो इसको लेकर राष्ट्रीय पार्लियामेंट्री बोर्ड ने एक बैठक बुलाई। तो जमुई लोकसभा से हमारे पार्टी लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास से राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के नेतृत्व में अरुण भारती जी जमुई लोकसभा से नामांकन करेंगे और चुनाव लड़ेंगे। वो हमारे प्रत्याशी घोषित हो चुके हैं और उनका नामांकन होना बाकी है। अब नामांकन की तिथि भी तय होगी, हम आप लोगों से साझा करेंगे। और निश्चित रूप से अरुण भारती जी पिछले जो लोकसभा के चुनाव के परिणाम आए थे, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने जो अपना काम किया है, विकास कामों को उन्होंने एक लंबी लकीर खींची है, उससे जमुई की जनता उत्साहित है और हमारे प्रत्याशी अरुण भारती जी को पिछले मतों से ज़्यादा मत देकर जिताने का काम करेगी।
अच्छा, दो सीटों पर तो क्लियर है सर कि एक पे chirag paswan होंगे, दूसरे पे जीजा जी होंगे। हाजीपुर से chirag paswan ने खुद ही घोषणा की कि वो रहेंगे, लेकिन अब और तीन सीटों की अगर बात करें तो क्या लगता है कौन-कौन उम्मीदवार होने वाले हैं?
देखिए, अरुण भारती जी ये हमारे पार्टी के एक पदाधिकारी भी हैं और आप रिश्ते पर बार-बार लेके जा रहे हैं, तो मैं आपको बताऊं कि अरुण भारती जी की माता जी का भी बैकग्राउंड पॉलिटिकल रहा है। वो भी विधान परिषद की सदस्य रही हैं, वरिष्ठ नेत्री रही हैं और विधायक भी रही हैं। तो एक राजनीतिक अनुभव उनके पास पहले से है और ऐसे में अरुण भारती जी जमुई से लड़ेंगे। राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का पहले से ही इंतज़ार हाजीपुर की महान जनता कर रही है, मांग कर रही है। हमारे जिला अध्यक्ष यहाँ पे संजय चौधरी जी मौजूद हैं। हम आपके कैमरे को चाहेंगे कि आप संजय चौधरी जी के पास करें। और हाजीपुर के संसदीय बोर्ड के जिला अध्यक्ष, इन्होंने एक बैठक बुलाई थी हाजीपुर में और उस बैठक में सर्वसम्मति से हाजीपुर संसदीय बोर्ड और हमारे सभी प्रदेश के वरिष्ठ पदाधिकारियों की तरफ से, वहाँ की जनता के, महान जनता की तरफ से ये मांग था कि आदरणीय हमारे नेता राष्ट्रीय अध्यक्ष chirag paswan जी को वहाँ से प्रत्याशी के रूप में उतारा जाए। और जो हमारे श्रद्धेय परम, जो हमारे श्रद्धेय पार्टी के संस्थापक थे रामविलास पासवान जी, उनका जो मतों से जीतने का जो अंतर था, एक रिकॉर्ड था गिनीज बुक में, उस रिकॉर्ड को इस बार और बड़ा कर दिया जाए आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष chirag paswan जी को जिताकर।
जी सर, और तीन जो प्रत्याशी हैं जिनकी चर्चा हम लोग कर रहे हैं, उनके नाम की घोषणा कब तक होगी?
अभी देखिए क्या है कि प्रथम चरण का चुनाव का नामांकन का तिथि बीत जाए और इसके बाद द्वितीय चरण का चुनाव का प्रारंभ होगा। अब हमको लगता है कि एक वीक के अंदर हम लोग एक बैठक कर लेंगे और उस बैठक में लगभग सभी प्रत्याशियों का नाम हम लोग तय कर लेंगे।
एक हफ्ते में। और एक सवाल लेना चाहेंगे सर, चाचा पशुपति पारस को लेकर, जिस तरीके से एनडीए में उनको एक भी सीटें नहीं मिली उसके तरफ से, और अब कहा जा रहा है कि महागठबंधन का भी रुख चाचा पशुपति पारस कर सकते हैं।
चाचा के बारे में हम लोग तो उनका अपना राजनीतिक कदम होगा। अभी तक तो एनडीए में वो कैबिनेट मंत्री के रूप में काम कर चुके हैं और आदरणीय प्रधान प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में जब काम कर चुके हैं तो ऐसे परिस्थिति में हमको नहीं लगता है कि वो महागठबंधन की तरफ जाएंगे और वैसे उनका निर्णय होगा और इसके बारे में बेहतर जानकारी चाचा ही दे पाएंगे।
नाराज़गी भी नजर आई सर, और उन्होंने कहा भी कि नाइंसाफ़ी एनडीए द्वारा की गई है हमारे साथ।
देखिए, अब एनडीए की तरफ से नाइंसाफ़ी की गई है या जनता ने उनको नकार दिया है। हाजीपुर में हमको याद है कि हाजीपुर में भारत सरकार के कैबिनेट मंत्री होने के साथ साथ एक पार्टी के वो राष्ट्रीय अध्यक्ष भी बने थे और वहाँ जब उन्होंने बैठक की थी तो काफ़ी कुर्सियाँ खाली एक गवाह बनी थी कि जनता का इनसे मोह भंग हो चुका है। और हाजीपुर के हमारे दल के नेता को छोड़ दीजिए, भाजपा के, भाजपा पार्टी के जिला इकाई के सभी लोगों ने, पदाधिकारियों ने संयुक्त रूप से बैठक करके और अपने भाजपा के वरिष्ठ नेताओं से, शीर्ष नेतृत्व से ये मांग किया था कि यहाँ पे इनको प्रत्याशी के रूप में नहीं उतारा जाए, प्रत्याशी बदलने की आवश्यकता है। तो जहाँ एक तरफ सभी दलों के संगठन के लोग लगातार मांग कर रहे थे, हाजीपुर की महान जनता मांग कर रही थी कि हमारे नेता आदरणीय chirag paswan जी को हाजीपुर से चुनाव लड़ाया जाए, वहीं दूसरी तरफ भारत सरकार के पूर्व मंत्री पशुपति कुमार पारस जी को जनता नकार चुकी थी और यही कारण रहा कि उनको वहाँ से निकलना पड़ा।
बहुत बहुत शुक्रिया सर। तो देख सकते हैं कि हम बातचीत कर रहे थे Hulas Pandey से और जिस तरीके से अब पांच सीट chirag paswan के खाते में है, दो सीट पर पहले से ही तय है कि कौन प्रत्याशी होंगे, बचे तीन सीट, तो इन सी-, तीन सीटों की भी जो घोषणा है वो जल्द ही हो जाएगी। ऐसे में तमाम राजनीतिक विषयों पर चर्चा कर रहे थे लोक जनशक्ति पार्टी के वरिष्ठ नेता Hulas Pandey से। कैमरा पर्सन ऋतिक के साथ मैं दक्षा प्रिया, darsh news, पटना।